मोक्षमार्गस्य नेतारं भेत्तारं कर्मभूव्रतां ज्ञातारं विश्वतत्त्वानां वंदे तद्गुणलब्धये। देवादिदेव आदिम तीर्थंकर श्री ऋषभनाथ भगवान की, वर्तमान शासन नायक श्री वर्धमान महावीर भगवान की, परम पूज्य आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी महाराज की। चत्वार सूत्र ग्रंथराज में पंचम अध्याय के सूत्रों का विवरण चल रहा है। कल आपको शरीर, वचन, मन और प्राणापान ये पुद्गल के उपकार हैं, ये बताया था। अन्य भी कुछ पुद्गल के उपकार हैं जो यहाँ आगे सूत्रकार कह रहे हैं। सुख, दुख, जीवित मरणोपग्रहाश्च। सुख, दुख, जीवन और मरण, ये भी उपग्रह माने उपकार पुद्गल द्रव्य के ही हैं। यहाँ पर ये सुख को पुद्गल का उपकार कहा है। कौन सा सुख? जो इस संसारी जीव को सुख कहने में आता है, जो सुख इस संसारी जीव को संसार में रहने से प्राप्त होता है, उसी सुख को यहाँ बताया जा रहा है। और वह सुख कैसा है? पुद्गल का उपकार है। यानी संसार में जो भी हम सुख प्राप्त करते हैं, वो सभी पुद्गल के कारण से करते हैं। पुद्गल का ही कार्य है और पुद्गल की ही क्रिया है। सुख कहते किसे हैं? तो यह तो आप सब जानते ही हैं। अपने को इष्ट वस्तुओं का समागम होने पर जो अंतरंग से एक आह्लाद का परिणाम उत्पन्न होता है, प्रसन्नता होती है, उसको सुख कहते हैं। वह सुख का जो परिणाम है, उसके लिए भी कारण दो प्रकार के हैं, एक बाह्य कारण और एक अंतरंग कारण। अंतरंग कारण साता वेदनी कर्म का उदय होना और बाहरी कारण उस साता की उदय या उदीरणा के लिए अनुकूल कुछ सामग्री मिलना। जब ये दोनों चीज़ें उपलब्ध हो जाती हैं, तभी सुख की प्राप्ति होती है और वह सुख चूँकि बाहरी दृष्टि से देखें तो भी बाहरी सामग्री के अनुकूल मिलने पर उत्पन्न हुआ, इसलिए भी वह पुद्गल का कार्य हुआ।
और अगर भीतर देखें तो आत्मा में जब साता वेदनी कर्म का उदय हुआ, तब जो सुख परिणाम उत्पन्न हुआ तो वह भी कर्म के कारण से ही सुख भाव पैदा हुआ। तो यह समझें कि संसार में जो भी जीव सुख सुख कहते हैं, सुख मिले सुख मिले, तो वह सुख उन्हें मिलता तो है ही, क्योंकि जब तक पुद्गल की संगति रहती है, पुद्गल का कार्य हमारे लिए चलता रहता है, तब तक उस सुख की प्राप्ति में पुद्गल सहयोगी बना रहता है। और उस पुद्गल के निमित्त से मिलने वाला जो सुख होता है, वह पौद्गलिक सुख ही होता है, वह जीव का अपना अंतरंग कोई आत्मिक सुख नहीं होता। जिस सुख की यहाँ चर्चा है, वह सुख मन का सुख है और इंद्रियों का सुख है। क्योंकि शरीर है, वचन है, मन है, प्राणापान है, इनका ही हमें संबंध सुख से जोड़ना है। और ये सभी चीज़ें सुखरूप भी हो सकती हैं, दुखरूप भी हो सकती हैं। सुन रहे हैं? शरीर, मन, वचन, प्राणापान, ये सभी पौद्गलिक सिद्ध हो चुके हैं। अगर ये अपने अनुकूल हैं तो अपने लिए सुख रूप हो जाते हैं, इष्ट हो जाते हैं, और यही अपने प्रतिकूल हो जाते हैं तो ये अपने लिए दुख रूप हो जाते हैं। अब ये पुद्गल के द्वारा अपने ऊपर किया जाने वाला उपकार सुख रूप भी है और दुख रूप भी है। तो इसमें जो पुद्गल के माध्यम से शरीर, मन, वचन, ये सब जो अनुकूलता के साथ में हैं, ये तो सुखरूप हो जाते हैं। और इन्हीं में अगर विद्रूपता आ जाती है, अनेक तरह के ये हमारी इच्छा के विपरीत पड़ते हैं और जिनमें परिवर्तन हम संभव नहीं कर पाते हैं, तो ऐसे अपरिवर्तनीय दशाओं में यदि हम अपना एटीट्यूड अनुकूल नहीं बनाते हैं तो वो भी हमारे लिए दुख का कारण हो जाता है। आपके लिए प्रश्न भी हो सकता है कि सुख तो चलो पुद्गल का उपकार है, ठीक है, दुख क्या पुद्गल का उपकार है? हुँ? तो दुख भी पुद्गल का उपकार है, क्योंकि दुख के माध्यम से भी बहुत उपकार होता है। पुद्गल का उपकार दुख के रूप में जब होता है तो वही तो सुख की कीमत बताता है। जब व्यक्ति अस्वस्थ होता है तब उसे स्वस्थता की कीमत <laughs> समझ आती है। जब व्यक्ति किसी धन आदि के अभाव में दुख उठाता है तब उसे धन आदि का सद्भाव होने पर उसकी सुख की अनुभूति होती है। जो व्यक्ति जिस चीज़ की भी इच्छा कर रहा है उसके अभाव में जो उसे दुख है, उसके सद्भाव में उसी को सुख की प्राप्ति होती है।
तो दुख ही तो देखा जाए सुख का मूल कारण है। तो दुख भी उसी पुद्गल के कारण से होता है तो सुख भी पुद्गल के ही कारण से होता है। इसलिए आपने द्रव्य संग्रह ग्रंथ में भी पढ़ा होगा, व्यवहारा सुख दुखम पुग्गल कम्म फलम पबुंचेदी आदा निश्चय नयदो चेदण भावम खु आदस्य, है ना। तो ये व्यवहार से सुख दुखम पुग्गल कम्म फलम पबुंचेदी, यह जीव पुद्गल कर्म के ही फल को भोगता है। पुग्गल लिखा ना, पुग्गल कर्म, तो जो पौद्गलिक कर्म है उसका ही फल है सुख या दुख। तो ये व्यवहार से इसलिए है क्योंकि हम जब तक पर वस्तु से सुख या दुख की इच्छा करते हैं तो वह व्यवहार है, क्योंकि व्यवहार पर को ही ग्रहण करता है या पर के ही आश्रित होता है। तो जो पराश्रित होता है वो व्यवहार होता है और स्वाश्रित होता है वो निश्चय होता है। तो पराश्रित ही व्यवहार संसार का कारण होता है। तो शरीर भी पर है क्योंकि वो भी पुद्गल से निर्मित है, वचन भी पर है वो भी पुद्गल से निर्मित है, और मन भी अपना पर है वो भी पुद्गल से निर्मित है। अगर आप शरीर, वचन, मन इन सबको छोड़ करके किसी सुख की इच्छा करोगे तो तो वो स्वाश्रित सुख होगा, अन्यथा वह सब पराश्रित सुख है। तो मन को भी पराश्रित सुख के रूप में मानना चाहिए। मन का सुख जितना भी है सब क्या है? पराश्रित सुख है। मन के अंदर जो विचार आते हैं, इच्छाएं होती हैं, तरह तरह की प्लानिंग होती हैं, प्रोजेक्ट बनाए जाते हैं, ये सब जो है मन की ही अपनी परिणति है और ये पौद्गलिक है, इसलिए ये सब पराश्रित है। पूर्ण होने पर सुख मिलता है और अपूर्ण या बिल्कुल पूर्ण नहीं होने पर दुख मिलता है। तो यह जानकर के यह जानना कि जो भी यह सुख और दुख हम यहाँ भोगने की इच्छा कर रहे हैं वो सब क्या है? पर के आश्रित है। इसलिए पुद्गल भी पर है, स्वद्रव्य नहीं है, पर द्रव्य है। तो पर द्रव्य से उत्पन्न होने वाला सुख भी पर है, और जो पर है तो उस पर में दोनों प्रकार की क्षमता है। अगर आप स्वयं में नहीं हैं तो वो आपको दुख भी देगा और वो आपको सुख भी देगा, आप उस पर डिपेंड हैं।
सुन रहे हैं? तो शरीर की तरह वचन भी पर हैं और वचन की तरह मन भी पर है। अब आप देखें, वचन भी किसी किसी के लिए अनुकूल होते हैं, अच्छे वचन होते हैं, किसी को अपने वचनों से भी सुख मिलता है और किसी को अपने वचनों से भी दुख मिलता है। इसी तरीके से मन के साथ है। अब मन भी पर है, पहले तो ये अच्छे ढंग से श्रद्धा में आ जाए, फिर उस मन के अंदर जो विचार आ रहे हैं वो भी पर के बारे में सोचता रहता है। तो उस पर विचारों के साथ में जो मन जुड़ा हुआ है वह भी अगर वो पर के आश्रित वो विचार पूरे हो गए तो, तो मन की हो गई, मन की हो गई तो हम खुश हो गए, और वो मन के विचार पूरे नहीं हुए तो मन की नहीं हुई, मन की नहीं हुई तो दुख हो गया, तो मन से दुखी हो गए तो हम दुखी हो गए। अगर हम इन सूत्रों का भी अच्छे से साइकोलॉजिकल तरीके से अध्ययन करें तो हम कितना अच्छा मन की मानसिकता को समझ सकते हैं कि मन भी एक डिफरेंट चीज़ है जो अपनी सोल से अपना फंक्शन बिल्कुल डिफरेंट बना करके चलता है, है ना। मतलब कि अगर हम मन के विचार, मन के कार्य, मन के क्रियाकलापों को अपनी जो रियल, अपना जो एग्जिस्ट करने वाला नेचर है उससे यदि हम डिफरेंट मान करके चलते हैं तो हम मन के क्रियाकलापों से दुखी होकर के अपने आप को दुखी नहीं बनाएंगे। क्योंकि हम ये सोचेंगे कि ये जो मन के क्रियाकलाप हैं ये मन के हैं, हमारे नहीं हैं। इसलिए कभी-कभी पूछा जाता ना, भाई आप खुश हो कि नहीं? तो आदमी कहता है नहीं है खुश। क्यों नहीं है? मेरे मन की ये बात नहीं हुई इसलिए खुश नहीं है। बस मन की बात नहीं हुई। तो मन की बात नहीं होना और मन की बात हो जाना, अगर हम इन दोनों को ये समझ लें कि ये मन भी मेरा नहीं है तो फिर हम उस सुख और दुख में भी जी सकते हैं। लेकिन जब मन को ही हम स्व समझ लेते हैं, वही स्व है मेरा, self, my self is my mind, जब हम ये मान लेते हैं तो फिर उस मन के साथ में फिर रहना कठिन हो जाता है। सुन रहे हैं? तो ये भेद विज्ञान भी हमें सूत्र सिखा रहे हैं। व्यवहारा सुख दुखम, जो सुख और दुख हैं ये व्यवहार से हैं। ये सारा का सारा आपकी शरीर, वचन, मन और प्राणापान की प्रवृत्तियाँ ये अगर अपने अनुकूल चल रही हैं तो ये सुख देती हैं। प्राणापान की प्रवृत्तियाँ भी प्रतिकूल हो जाती हैं। जब कोरोना का इफेक्ट आने लग जाता है तो श्वासें भी बाधित होती हैं, है ना? <laughs> तब जो है श्वास लेने में भी तकलीफ होती है, ये तकलीफ ही तो दुख है। तो उस समय पर उसको विशेष रूप से ऑक्सीजन वगैरह देने की एक कोशिश की जाती है। तो ये सब चीज़ें पौद्गलिक होने के कारण से ये हमारे लिए बाधा पहुंचाती हैं और इन्हीं से जो सुख दुख मिल रहा है यही हमारे ऊपर ये पुद्गलों का उपकार चल रहा है। शरीर बाहर तो है ही, शरीर के साथ साथ और शरीर को अच्छा लगने वाली, इंद्रियों को अच्छा लगने वाली, मन को अच्छा लगने वाली जो भी हमारे पास में सामग्रियां होंगी वो सब सामग्रियां हमारे भीतर क्या करेंगी, जो साता वेदनी कर्म है उसको उदीरित कर देंगी। उस साता वेदनी कर्म की उदीरणा में वो सहायक बन जाएंगी। तो बाहरी सामग्री यदि अच्छी मिलती रहे तो भीतर से साता वेदनी कर्म का उदय आता रह करके वह हमको सुख दे सकता है और स्टॉक में रहता है, सबके रहता है। तो अब वो उसका नाम नहीं जानता साता वेदनी का उदय, लेकिन सुख की फीलिंग तो कर रहा है ना। तो वो अपने अंदर एक हैप्पीनेस की जो फीलिंग करता है, एक जॉयफुलनेस की फीलिंग करता है, तो वो सब बाहरी सामग्रियों के मिलने पर ही होती है। ठंड का समय हो, गरम गरम भोजन मिल जाए, नहीं समझ में आया तो क्या होता है, इंद्रियां प्रसन्न हो जाती हैं, है ना। अगर ठंड के समय पर ठंडा भोजन मिल जाए <laughs> तो क्या होगा, वो इंद्रियों के प्रतिकूल हो जाएगा, शरीर के प्रतिकूल हो जाएगा। क्योंकि वैसे भी ठंडा भोजन ठंडों के दिनों में आपके लिए वात पैदा करेगा। तो सभी जीवात्माएं इसी सिद्धांत पे चल रही हैं। बाह्य पदार्थों के होने पर अंतरंग में जो साता वेदनी की उदय उदीरणा से जो सुख जन्य परिणाम उत्पन्न होता है उसी को सुख कहते हैं। और जो बाह्य सामग्रियां मिलने पर हमारे भीतर से असाता की उदीरणा हो जाए तो वह जो हमारे अंदर पीड़ा पैदा करे उसी का नाम दुख है। तो कोई भी नहीं चाहता कि हमें दुख मिले, है ना। तो सभी लोग सुख की उत्पत्ति के निरंतर प्रयास में रहते हैं, लेकिन फिर भी वो प्रतिकूलताएं हो ही जाती हैं। कितना भी अनुकूलता बनाने की कोशिश की जाए, प्रतिकूलता सामने आ ही जाती है। तो उस प्रतिकूलता में जो भी चीज़ निमित्त पड़ रही है वो हमारे लिए दुख के उत्पत्ति का निमित्त है। मान लो आपका कोई सगा संबंधी है, वो आपको पीड़ा दे रहा है, आपको परेशान कर रहा है या आपको दुखी कर रहा है, जैसे ही वो आपके सामने आता है आपको उसे देख कर के ही आपके भीतर क्रोध आता है, गुस्सा आती है, और फिर जो है फिर उसके माध्यम से फिर आपके अंदर ये भी भाव आता है कि अब हम जो है इससे किस तरीके से व्यवहार करें। तो इस तरीके की जो परिणति है, यह परिणति उस व्यक्ति के सामने उपस्थित होने पर आ गई, अपने आप नहीं आ गई। आप सुख से बैठे थे और सामने वाला आकर के खड़ा हो गया और आपको पता है कि ये क्यों आया है, कुछ पुरानी उधारी बची है इसलिए लेने आया है। तो आपको उसे देखते ही दुख पैदा हो जाएगा। वैसे तो हम शांत बैठे थे, अच्छे बैठे थे, सुखी थे, दुख कैसे हो गया? तो उसके आने से हो गया। तो इसको बोलते हैं बाह्य कारण। तो जब भी कभी दुख या सुख होता है संसार में, हमेशा बाह्य कारण से ही हो रहा होता है। इसलिए आदमी कोशिश करता है जो कुछ भी हमारे सामने रहे वो अच्छा अच्छा रहे, अच्छे लोग हों, अच्छे बेटा बेटियां हों, जिन्हें देख करके भी सुख उत्पन्न हो, बात मानने वाले हों, अनुकूल हों, लड़े नहीं, झगड़े नहीं, ऐसे उनके संस्कार बने, वो हमेशा हमारा आदर करते रहें ताकि हमें सुख मिलता रहे। जो भी हम घर बनाएं वो कहीं से टूटे नहीं, फूटे नहीं, चूबे नहीं, <laughs> ताकि जो है किसी भी तरीके की हमें उससे प्रतिकूलता न हो। जो भी हम व्यापार करें वो व्यापार भी है ना निरंतर वृद्धि को प्राप्त होता रहे, किसी भी तरह से उसमें कभी नुकसान ना हो, किसी भी तरीके का घाटा ना लगे, कोई भी जो है कभी भी है sale tax, income tax, rate वगैरह ये सब कुछ ना पड़े। तो हम सब इन चीज़ों के लिए ही क्या कर रहे होते हैं, सुख की निर्मित कर रहे होते हैं। सब ऐसा वातावरण बन जाए कि बस उससे हमको सुख मिल जाए, और मिलता भी है। अगर वो बन गया तो, तो फिर सुख ही सुख है। और उसके बनाने में अगर वो कुछ कमी रह गई या बनते बनते भी कुछ बिगड़ गया तो वही दुख का भी कारण हो गया। तो आप जब भी दुखी हों, कम से कम इस सूत्र को पढ़ने के बाद इतना महसूस करना कि इस दुख का कारण मेरे अंदर असाता वेदनी कर्म का उदय है या इस दुख का कारण कोई बाहरी निमित्त है, चाहे वो चेतन वस्तु हो या अचेतन वस्तु हो। इतना सोचना पहले। अगर आप इतना सोचेंगे तो आपके अंदर बहुत कुछ अपने आप समझ में आने लग जाएगा कि इस दुख के समय पर हमें अब क्या करना है। हमें कहने की जरूरत नहीं है।
सुन रहे हैं ना? कोई भी चीज़ हो, बाहरी चीज़ व्यक्ति है या हमारा शरीर है या कोई अचेतन वस्तु है जिसके होने पर हमें दुख मिल रहा है, वस्तुतः तो मेरे अंदर इतना दुख नहीं है, लेकिन ये दुख मिल जाता है जब ये चीज़ सामने आ जाती है। तो आप उस चीज़ को समझ करके ये समझ सकेंगे कि ये इसके निमित्त से हो रहा है, तो हम इसके निमित्त से अब दुख ना पैदा करें। इस तरीके की प्रक्रिया आप अपने अंदर अपना पाओगे जब आप इस तरीके का एक भेद विज्ञान करने लग जाओगे। तो यही सुख और दुख क्या है? ये सब पुद्गल के कार्य हैं। इसी तरीके से आचार्य कहते हैं जीवन और मरण भी पुद्गल के ही काम है। जीवन किससे है? श्वासोच्छ्वास चल रही है, आयु प्राण है, तो जीवन चल रहा है। आयु कर्म के उदय के कारण से जो शरीर में रहने को मिल रहा है ये जीवन है, और आयु की पूर्णता हो गई, शरीर से विच्छेद हो गया, ये मरण हो गया। तो जीवन भी पुद्गल का उपकार है और मरण भी पुद्गल का उपकार है। तो जीवन तो पुद्गल का उपकार समझ में आता है कि हाँ भाई ये अच्छा है, कम से कम इसके कारण से हमें शरीर में मिल रहा है, और जब शरीर है तो सब अपने घर वाले हैं, रिश्तेदार हैं, सब हैं। सुन रहे ना? जब है तभी तो है सब, सबको यही तो रहता है। आज जो पढ़े लिखे लोग हैं तो वो सबसे ज़्यादा क्या सोचते हैं? देखो हमें क्या करना है, हमें कुछ नहीं करना, हमें तो अपने लिए सुख है, हमें तो अपने बच्चों के लिए जीना है। तो अब देखो उसके मन में एक कितना पराश्रित भाव हो गया कि मुझे अपने लिए कुछ नहीं करना, मेरे लिए तो सब कुछ है, मैंने तो अपना घर मकान वगैरह जो कुछ बनाया था सब मेरे लिए सब अच्छा हो गया है ना, मुझे जो कुछ भी सुख पाना था पा लिया, अब तो बस ये बच्चे बड़े हो जाएं, बच्चे सब सेटल्ड हो जाएं, सब बच्चों के लिए हो जाए, बस बच्चों के लिए ही जी रहा हूँ। लेकिन अगर आप अच्छे ढंग से जीना चाहते हो, निश्चिंत होकर के जीना चाहते हो, तो थोड़ा सा अपना एटीट्यूड चेंज करो। अब जो आप ये सोच रहे हो मुझे बच्चों के लिए जीना है, ऐसा ना कह करके ये कहना सीखो कि मुझे अपने लिए जीना है। इससे क्या होगा, बता रहा हूं इससे क्या होगा। <laughs> अगर बच्चे के लिए जी रहे हो इस तरीके का एटीट्यूड रखोगे तो आपको चिंता पड़ेगी, है ना। चिंता आपके अंदर आएगी तो आपका दुख बढ़ेगा, आपका दुख बढ़ेगा तो आपका रोग बढ़ेगा। और जैसे ही आप अपने एटीट्यूड को डाइवर्ट करोगे कि मैं अपने लिए जी रहा हूं, तो हमारे अंदर निश्चिंतता आएगी। निश्चिंतता आएगी तो आपका रोग ठीक होएगा, आप खुद उस रोग के लिए क्योर करने में खुद अपने ही भावों को कारण बना लोगे। तो बिल्कुल सिंपल प्रोसेस है, सुख और दुख को
अपने आप में एकदम से चेंज करने का, कोई भी दुख के मतलब इंसिडेंट होने पर भी या दुख के किसी भी तरीके के सरकमस्टेंसेज होने पर भी उसको सुख में परिवर्तित करने का भी रेगुलेटर अपने ही पास में है, बस वो एटीट्यूड होना चाहिए। तो जीवन भी अपने ऊपर उपकार करने वाला तब कहलाएगा जब हम उस जीवन को खुद के लिए जी रहे हों, तो वो जीवन भी अपने लिए उपकार करने वाला है। तो ये भी पुद्गल का उपकार अपने लिए अच्छा है, लेकिन वो अपने लिए तो हो। अब जब जीवन उपकार है तो मरण भी उपकार है। मरण कैसे उपकार हो गया? मरण भी उपकार दिखाई देता है जब किसी को बहुत ज़्यादा कैंसर हो गया हो, ट्यूमर हो गया हो, कोई बड़ी-बड़ी ऐसी बीमारियां हो जाती हैं, जैसे मान लो एक जलोदर रोग होते हैं, है ना, किडनी खराब हो जाती हैं। तो इस तरीके की जो बीमारियां होती हैं जिनमें आदमी जो है हर चौथे दिन डायलिसिस कराने को पहुंचता है, इस तरीके की बीमारियों में भी जब आदमी जीता है तो उसे भीतर से लगने लग जाता है कि इससे अच्छा तो अब ये समाप्त हो जाए। आप सोचो उस आदमी के लिए जैसे हर चौथे दिन डायलिसिस कराने जाना पड़ता हो, पूरा का पूरा उसके लिए एक दिन उसी में निकलता है, है ना, कुछ खा नहीं सकता, नलियों के माध्यम से सब कुछ डला हुआ है, सब चल रहा है, समझ आ रहा है, किडनियाँ नहीं है, सब कुछ जो है बस ऐसे चल रहा है जैसे बिल्कुल बस जाने क्यों चल रहा है। तो ऐसे के लिए मरण भी उपकारी होता है, वो खुद भी चाहता है। और अगर उसी में अगर अच्छे से मरण हो जाए, समाधि मरण, तो कितना उपकारी है, उसकी तो कोई बात ही नहीं है। समाधि मरण होने पर ये सब झंझट ही छूट जाए, जन्म के, सुख के, दुख के, ये सब झंझट भी अपने आप छूटने लग जाते हैं। तो मरण भी उपकारी है। जब उपकारी है तभी जन्म होता है। हम एक पक्ष को तो देखते हैं, दूसरे पक्ष से घबराते हैं, इसीलिए हम कभी संग से जी नहीं पाते हैं। जब मरण नहीं होगा तो जन्म कैसे हो जाएगा? तो जन्म तो सब चाहते हैं, जन्म जन्म जन्मदिन जन्मदिन जन्मदिन, और मरण दिन की बात आए तो उसका नाम ही बदल देते हैं, पुण्यतिथि आ गई। पुण्य कैसे हो गया ये? <laughs> तो ये तो अगर आपके लिए उसको बोलने में भी बुरा लग रहा है तो आपने उसका नाम ही बदल दिया, पुण्यतिथि। सोचने वाली बात है। तो मतलब इतना आपको बुरा लग रहा है, ये मरण भी तो उपकार था, दादाजी गए तभी तो कुछ मिला तुम्हें। <laughs> तो मरण भी उपकारी है और उस मरण के हुए बिना जन्म नहीं होगा। जब जन्म नहीं होगा तो जन्म और मरण के बिना संसार ही क्या होगा, और जब संसार नहीं होगा तो मोक्ष क्या होगा, व्यवस्था पूरी बदल जाएगी। तो जो व्यवस्था है उसको स्वीकार करो। मरण भी पुद्गल का उपकार है, पुद्गल के द्वारा पुद्गल पर ही उपकार होता है। यानी मरण में भी किसी ना किसी पुद्गल, अब जैसे मान लो ट्यूमर हो गया तो उस पुद्गल ने पूरे शरीर को हाँ जकड़ लिया, मरण की स्थिति में पहुँचा दिया। तो पुद्गल ने पुद्गल के ऊपर कार्य कर लिया, ये पुद्गल का पुद्गल के ऊपर उपकार हो गया। इसीलिए यहाँ पर जो एक शब्द आया च, है ना, आचार्य अकलंक देव आदि बड़े मनीषी आचार्यों ने इस शब्द को भी इस तरीके से खोला है कि यहाँ च क्यों दिया। तो वो कहते हैं च का मतलब यहाँ यह है कि जैसे धर्म अधर्म आदि द्रव्य हैं वो केवल दूसरों पर उपकार कर रहे हैं, अपने पर नहीं करते हैं। क्योंकि धर्म द्रव्य अपने को तो चलाने में कोई सहायक है नहीं, अधर्म द्रव्य अपनी स्थिति में तो कोई सहायक है नहीं, वो दूसरों के लिए है, जीव और पुद्गल जो गतिमान है उनके लिए। तो पर ये जो पुद्गल है वो ऐसा नहीं है, ये पुद्गल दूसरे पर भी उपकार करता है और पुद्गल पुद्गल पर भी उपकार करता है। बड़े बड़े अर्थ निकलते हैं इस चा में से, <laughs> है ना, कितना बढ़िया गंभीर अर्थ है। मैं भी आचार्यों की प्रज्ञा का कायल हो जाता हूँ कभी कभी जब इस तरीके के अर्थ पढ़ता हूँ। अच्छी नींद आ गई तो पुद्गल ने शरीर जीव के ऊपर उपकार कर दिया। आखिर ऐसा नहीं सुख हो गए तो फिर इन सूत्रों का उपयोग क्या होगा। तो ये देखो कि कौन सा पुद्गल पुद्गल के ऊपर उपकार कर रहा है और कौन सा पुद्गल जीव के ऊपर उपकार कर रहा है। ये ही अगर आप गुणा भाग लगाते रहोगे तो आपका तत्व ज्ञान बढ़ता रहेगा। सबसे अच्छा भेद विज्ञान करने का ये तरीका बता रहा हूं आप। इसका इसके ऊपर उपकार था, मेरे ऊपर तो इसका कोई उपकार नहीं था। तो इस तरह की जो आपके अंदर भेद विज्ञान की स्थिति बनेगी, इसी से आपको जीव और अजीव का भेद ज्ञान होएगा। थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं। परस्परोपग्रहो जीवानाम, जीवों का भी उपकार है और वो जीवों का उपकार कैसा है? तो आचार्य कहते हैं परस्पर में एक दूसरे का उपग्रह करना यही जीवों का काम है। जीव क्या करेंगे? जीव जीव के लिए करेंगे। हम्म? परस्पर में उपग्रह करना ये जीवों के लिए उपकार होता है। तो परस्पर में उपग्रह ही जो है जीव का जीव के साथ चलता है। एकांत रूप से ऐसा नहीं हो सकता है कि जीव केवल एक जीव पर उपग्रह करता चला जाए और उसका उपग्रह उसके ऊपर ना हो, क्योंकि परस्पर शब्द जुड़ा हुआ है। जब तक संसार अवस्था में है परस्पर में ही वो उपग्रह करेगा। अब उपग्रह का मतलब सब तरीके का उपग्रह है, क्योंकि उपग्रह का मतलब पीछे वाले सूत्र से जोड़ लेना है आपको। ये सुख दुख जीवन मरण ये पुद्गल के भी उपग्रह हैं और यहाँ जीव के साथ भी जोड़ लेना, ये जीव के भी परस्पर में उपग्रह इसी रूप में होते हैं। माने जीव एक जीव को सुख भी देगा, जीव एक जीव को दुख भी देगा, जीव एक जीव के लिए मरण का भी कारण बन जाएगा, जीव एक जीव के लिए जीवन का भी कारण बन जाएगा। जीव जीव के ऊपर उपकार क्या करेगा? तो उसका जो उपकार है वो यही है। जैसे मान लो आपने उपदेश सुन लिया, ठीक है ना? अब ये आपने उपदेश सुन लिया, आपने सोचा कि मेरे ऊपर महाराज ने बहुत बड़ा उपकार कर दिया, जो मुझे इतना ज्ञान दिया, मुझे इतना उप, उपदेश दे करके उपकृत कर दिया। ठीक है ना? ये तो आपने सोच लिया। तो ये एक तरफा उपकार नहीं है। अगर यहाँ से कोई उपदेश दिया गया, आपने सुन लिया, तो आपको तो लग रहा है कि ये महाराज ने हमारे ऊपर उपकार कर दिया, क्योंकि हमको तो फ्री में ऑनलाइन सब मिल गया। लेकिन आपका भी एक उपकार होता है, परस्पर में होगा तो आप भी हमारे ऊपर उपकार करेंगे। क्या करेंगे? बहुत बड़ी बात है कि आपने सुन लिया। और ये उपकार किस रूप में और हो जाता है जब जैसे कोई बात कही गई, मान लो आज हमने कहा आप लोग तत्व चिंतन इस तरीके से बढ़ाओ, आप लोग अपना भेद विज्ञान इस तरीके से करो, और आपने उसको किया, और फिर आपने कभी दो चार दिन बाद आपने करके उसका कभी मैसेज दिया कि मैं इस तरीके से कर रहा था तो मुझे बहुत सारे जो दुख थे वो मेरे दूर हो गए और मैं अब उन दुख से प्रभावित नहीं हो रहा हूँ। तो ये जो आपने मैसेज दिया, ये आपने मेरे ऊपर बड़ा उपकार कर दिया। तो परस्पर में उपग्रह इस तरीके से चला करता है। हमें लगता है ऐसा है कि एक तरफा हो रहा है। हुँ? कोई मालिक होता है अपने पास में नौकर रखता है, तो मालिक क्या सोचता है, मैं नौकर रखे हुए हूँ, मैं नौकर नौ मैं नौकरों की मतलब आजीविका देता हूँ, मैं नौकरों को चलाता हूँ। ये भी सोचना एक तरफा है और ये भी जो है वन साइड माइंडेड इसको बोलते हैं, ये आपके लिए दुख देने वाला है। ये ये आपका ज्ञान नहीं, ये अज्ञान है, है ना। ज्ञान क्या होगा? अगर मैं उसको पैसा देता हूँ, मैं उसके लिए अपने पास में रखा हूँ, तो वो भी तो मेरे लिए काम करता है ना, समय पर काम करके देता है। जैसा मैं उसको हिंट करता हूँ वैसा तुरंत काम करके ला करके दे देता है। तो ये जो वो आपका उपकार कर रहा है उसको भी स्वीकार करो। परस्परोपग्रहो जीवनाम इसको बोलते हैं। तो जीव यहाँ पर एक दूसरे का उपकार ही कर रहे हैं, चाहे घर के सभी सदस्य हों, चाहे नौकर मालिक की व्यवस्था हो, नहीं कर रहे। हाँ, घर के सदस्य भी सब एक दूसरे का उपकार कर रहे हैं। जीव का जीव पर उपकार इस रूप में हो रहा है ना कि जीव आपकी बात मान रहा है, जीव आपके ज्ञान से चल रहा है, तो ये जीव का जीव पर उपकार हुआ, ये पुद्गल का नहीं है ना। जीव जो ज्ञानमय जीव है वो जीव आपके कहे ज्ञान को स्वीकार करके उस ज्ञान से चल रहा है।
आपने अपने नौकर को आदेश दिया ऐसा करना है, तो वो नौकर को आदेश देना पुद्गल का उपकार नहीं है, वो जीव के ऊपर उपकार है कि वह ज्ञान वाला जीव उस आदेश को स्वीकार कर रहा है, पुद्गल स्वीकार नहीं कर रहा है, जीव स्वीकार कर रहा है, और वह जीव आपका नौकर बनकर के भी खुश हो रहा है और आपको समय पर काम कर रहा है। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि वो भी हमारे ऊपर उपकार कर रहा है। आपके बच्चे भी आपके ऊपर उपकार करने वाले हैं, ऐसा ना समझें कि आप ही बच्चों के ऊपर उपकार कर रहे हैं। आप सोचते हैं कि हमने बच्चों को पढ़ाया, बड़ा किया, इतना बड़ा कर दिया, इतना उपकार कर दिया। बच्चों ने भी आपके ऊपर उपकार किया है, नहीं किया? जब वो छोटे थे वो कितना आपको खुश रखते थे, है ना? उन्हें जब आप खिलाते थे तो आप कितना खुश होते थे। कितने घंटे जो आपके कटते नहीं थे उन्होंने काटे हैं। आपकी गोदी में बैठ करके आप उन्हें पुछ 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 करते रहते थे, ऊपर खिलाते थे, ऊपर उछालते थे, उनसे अपना मन बहलाते थे, तो वो आपके ऊपर उपकार नहीं कर रहे हैं? हाँ? हाँ, बड़े होकर के भी करते हैं। और जब बड़े होकर के मेरा बेटा है, यहाँ पढ़ रहा है, वहाँ पढ़ रहा है, ये जॉब कर रहा है, ये सब आपके अंदर जो प्रेस्टीज बना रहा है वो आपकी, ये आपके ऊपर उपकार ही कर रहा है। तो वो दोनों रूप में हो सकता है, सुख रूप में भी हो सकता है, दुख रूप में भी हो सकता है। तो परस्पर में ये उपग्रह चलता रहता है, है ना? जीवन में भी कारण बन सकता है, मरण में भी कारण बन सकता है। तो सब तरीके की जो हम संसार की दशाएँ देख रहे हैं वो इन्हीं सूत्रों में समाहित हो रही हैं। इसलिए यह सूत्र भी जीव का उपकार करने के लिए इतना ही बताया गया। और यह सूत्र ही जो है, जो आप तीन लोक के नक्शों पर कई बार जो लिखा हुआ देखते हैं, ये स्लोगन बना हुआ है जैन धर्म का, परस्परोपग्रहो जीवानाम। ये पढ़ते हैं ना ये स्लोगन, ये हमेशा इसी तत्वार्थ सूत्र के इसी सूत्र का नाम, ये नंबर याद रखो। कौन से नंबर का? पांचवें अध्याय का इक्कीसवें नंबर का ये सूत्र है, फाइव बाई ट्वेंटी वन, परस्परोपग्रहो जीवानाम, है ना? तो जीव यहाँ पर आपस में एक दूसरे का उपग्रह करते हैं, उपकार करते हैं, और यही साइंस कहती है, है ना? अगर आप थोड़ी सी ये जूलॉजी बॉटनी पढ़ोगे तो आपको स्वजीवी और परजीवी ऐसे पढ़ाया जाता है साइंस में, है ना? तो सभी जीव स्वजीवी होते हुए भी परजीवी ही होते हैं। जीव जीव का उपकार करते हैं। कोई भी जीव होगा अपने जीव से ही अपना काम चलाएगा। आपकी आजीविका भी जीवों से ही चल रही है, तो हर जीव का जीवन जीवों से ही चलता है।
तो ये भी सूत्र में ये साइंस फिट होती है, परस्परोपग्रहो जीवाना, ठीक है ना। तो साइंस के लोग भी थोड़ा सा और ज़्यादा स्टडी करें और इस तरीके से रिसर्च करके इन सब्जेक्टों पर भी जो है इस तरीके की रिसर्चें करें, ताकि जो है ये सूत्र भी आ, मतलब अच्छी यूनिवर्सिटियों में एक रिसर्च के लिए एक सब्जेक्ट बन सकें। तो ये बहुत बड़ा आपका उपकार होगा हमारे ऊपर। किसके ऊपर? हाँ, है ना। जो लोग साइंस के स्टूडेंट हैं उनके लिए मैं कहना चाहता हूँ, मुझे बार-बार याद आ रहा था कि एक बार मुझे कहना तो है कि जो साइंस के स्टूडेंट हैं, जो किसी भी तरीके से आ, मतलब चाहे वो कॉस्मोलॉजी पढ़ रहे हों, चाहे वो स्पेस साइंस पढ़ रहे हों, चाहे वो फिजिक्स पढ़ रहे हों, वो इन जैन साइंस के टॉपिकों को अपना रिसर्च का सब्जेक्ट जरूर बनाएं। तो ये आपका जैन धर्म के ऊपर भी उपकार होगा और मेरे ऊपर भी उपकार होगा, है ना। और उसके लिए जो भी गाइडेंस हम दे सकेंगे आपको देंगे। आप पहले कोशिश करने की ये अपने अंदर प्रवृत्ति पैदा करें कि हमें ऐसा करना है, है ना। तो ये बहुत बड़ी चीज़ है, क्योंकि दुनिया में अगर जैन विज्ञान का नाम आगे बढ़ेगा तो इस तरह की रिसर्चों के माध्यम से ही बढ़ेगा। जिन लोगों ने फिजिक्स में, केमिस्ट्री में एमएससी कर रखी है, है ना, उन्हें कोई ना कोई पीएचडी करने के लिए इस तरीके का कोई सब्जेक्ट चूज करना चाहिए।
श्री जिणवाणी जग कल्याणी जग जण मदतम मोहरी। जणमण हारी गढ़हर हारी जम जरा भव रोग हरी। तिथ्यराणं दिव्यझुणिं जो पड़ई सुणई मय्ये धारई। णाणं सौखमणन्तं धरिय सासद मोख पदं पावै। सासद मोख पदं पावै।।